आज हम आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट video लेकर आए हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर video अच्छी लगी तो LIKE करिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE करिए और कमेंट करके हमें बताइए कि video कैसी लगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। current affairs 2020 बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये upsc, upsc, bank, railway and another exams के लिए, वनडे एग्ज़ाम्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है। करंट पूछा जाता है और upsc और upsc के बेस पे है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं। Shyama Prasad Mukherjee trust, heading very important. Shyama Prasad Mukherjee trust, पहला पॉइंट, हाल ही में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नया नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट रखने की अनुमति दी। याद कर लेना, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दूसरा पॉइंट, कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट के बोर्ड ऑफ ट्रस्टी ने 25 फरवरी 2020 को हुई बैठक में एक प्रस्ताव पारित कर विधिवेत्ता, शिक्षक, विचारक एवं जनसाधारण के नेता श्यामा प्रसाद मुखर्जी की बहुआयामी प्रतिभा का सम्मान करते हुए कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट को नया नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट करने की मंजूरी दी थी। ठीक है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है और पॉइंट टू पॉइंट ध्यान दीजिएगा, तो video को स्किप मत करिएगा। तीसरा पॉइंट, कोलकाता बंदरगाह पहला प्रमुख बंदरगाह होने के साथ साथ नदी के किनारे स्थित देश का पहला बंदरगाह है, जो समुद्र से 203 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ठीक है, कितने किलोमीटर? 203 किलोमीटर।
फोर्थ पॉइंट, यह हुगली नदी पर स्थित है। इस नदी में कई तीव्र मोड़ होने के कारण इसे एक कठिन नौवहन मार्ग माना जाता है। ठीक है, ये जो है हुगली नदी पर स्थित है, ये इंपॉर्टेंट। ठीक है, और भी जो है इस नदी में कई तीव्र मोड़ होने के कारण इसे एक कठिन नौवहन मार्ग माना जाता है। फोर्थ पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस मार्ग को वर्ष भर नौवहन योग्य बनाए रखने के लिए निष्कर्षण संबंधी गतिविधियां चलती रहती हैं। सिक्स पॉइंट भी इम्पोर्टेंट है। वर्ष 1975 में निर्मित फरक्का बैराज ने इस बंदरगाह की समस्या को तब काफ़ी कम कर दिया जब गंगा के पानी को भागीरथी हुगली नदी प्रणाली की तरफ मोड़ दिया गया। ठीक है, 1975 में निर्मित फरक्का बैराज ने इस बंदरगाह मतलब कोलकाता बंदरगाह की समस्या को तब काफ़ी कम कर दिया जब गंगा के पानी को भागीरथी हुगली नदी प्रणाली की तरफ मोड़ दिया गया। समझ गए ना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 1975 याद रखना। सेवन पॉइंट है, वर्ष 1988 में, वर्ष 1988 में भारत सरकार ने न्हावा सेवा पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट कर दिया। ठीक है, 1988 में भारत सरकार ने न्हावा सेवा पोर्ट ट्रस्ट जो है इसका नाम जो है बदलकर जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट कर दिया। कब? 1988 में, याद करना है, याद कर लेना। एट नंबर, वर्ष 2011 में तूतीकोरन पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर V O Chidambaranar port trust कर दिया गया। नाइन नंबर है, एन्नौर बंदरगाह लिमिटेड को जाने माने स्वाधीनता सेनानी एवं तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री के कामराजार के सम्मान में कामराजार बंदरगाह लिमिटेड नाम दिया गया। तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री के नाम पर जो है बंदरगाह का नाम कर दिया गया। वर्ष 2017 में गुजरात के कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया। वेरी important है। तो ये जो बंदरगाह के नाम बदले गए हैं ये भी इम्पोर्टेंट है, exam point, इनको तैयार कर लेना।
और अगर आप वीडियो देख रहे हैं और अगर आप तैयार नहीं करेंगे इसको तो एग्ज़ाम में अगर आ गया बंदरगाह नाम बदला हुआ अगर इसी से रिलेटेड, तो आप पछताएंगे। इसलिए जो है आप वीडियो पूरा देखिए, स्किप मत करिए। F S F A S T, F A S T मतलब फास्ट, ऐसे पढ़ सकते हैं, लेकिन इसका नाम F A S T short में है, ठीक है। तो इसका फुल नेम जो है 500 metre F R, A for aperture, S for spherical और टी फॉर टेलीस्कोप, ठीक है। तो ये है F A S T FAST. पहला पॉइंट वेरी important है 2020 एग्जाम के लिए, वेरी वेरी important. चीन का 500 मीटर एपर्चर वाला गोलाकार टेलीस्कोप सितंबर 2020 में एलियन के संकेतों की खोज शुरू करेगा। और नंबर दो बहुत ही इंपॉर्टेंट है पहला पॉइंट। नंबर दो क्या कह रहा है, जनवरी 2020 में चीन द्वारा इस टेलीस्कोप की पहली तस्वीर विश्व के लिए सार्वजनिक की गई थी। नंबर तीन, ब्रह्मांड में पारलौकिक जीवन खोजने में मदद करने के अलावा यह टेलीस्कोप ब्रह्मांड संबंधी घटनाओं की एक विस्तृत श्रृंखला का अध्ययन करने के लिए डेटा एकत्र करेगा, जिसमें black hole, gas cloud, pulsar एवं अधिकतम दूरी की आकाश गंगाएं शामिल हैं। नंबर फोर क्या कह रहा है, इस टेलीस्कोप का व्यास जो है लगभग 500 मीटर का है, किंतु यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि यह केवल एक निश्चित समय में रिसीवर व 300 मीटर व्यास वाले क्षेत्र को ही केंद्रित करता है, ठीक है, ध्यान देना। फाइव पॉइंट, पूर्ण रूप से तैयार होने के बाद यह प्यूर्टो रिको में अरेशिबो वेधशाला द्वारा, नाम ध्यान से सुनना, अरेशिबो वेधशाला द्वारा कवर किए गए आकाशीय क्षेत्र को दो बार स्कैन करने में सक्षम होगा, जो अब तक दुनिया में सबसे बड़े सिंगल एपर्चर रेडियो टेलीस्कोप के लिए एक रिकॉर्ड है। वेरी important point है ये।
सिक्स नंबर, इस टेलीस्कोप का उल्लेख पहली बार वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में किया गया था। इस टेलीस्कोप का उल्लेख पहली बार वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था, किंतु वास्तविक मंजूरी वर्ष 2007 में दी गई थी। ओके, सेवन नंबर, इस टेलीस्कोप को 36 फुट लंबाई के त्रिकोणीय आकार के 4500 पैनलों का उपयोग करके बनाया गया है, जो एक डिश पैनल संरचना बनाते हैं। यह एक 33 टन का रेटिना उपकरण है, जिसे 460 से 525 फीट की ऊंचाई पर लगाया गया है। नंबर एट, इस टेलीस्कोप को चीन के दक्षिण पश्चिमी प्रांत गुइझोउ पिंगटोंग काउंटी में स्थापित किया गया। चीन के दक्षिण पश्चिम प्रांत गुइझोउ पिंगटोंग काउंटी में स्थापित किया गया है। स्थान का नाम याद रखना। यह दुनिया का सबसे बड़ा एवं सबसे संवेदनशील रेडियो टेलीस्कोप है। इसे eye of heaven, eye of heaven के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है exam point. अब हम स्वदेश की बात करेंगे। Swadesh, S W A D E S, S for skill, W for workers, A for arrival, D for database और ई फॉर एम्प्लॉयमेंट और एस फॉर सपोर्ट। ओके, तो स्वदेश के बारे में चलिए हम बात करते हैं। पहला पॉइंट क्या है? कोविड नाइन्टीन के कारण वंदे भारत मिशन के तहत विश्व के विभिन्न देशों से वापस लौटने वाले कुशल कर्मचारियों के सर्वश्रेष्ठ उपयोग हेतु भारत सरकार ने इस नागरिकों सॉरी इन नागरिकों का कौशल मानचित्रण करने के लिए एक नई पहल Swadesh skilled workers arrival database for employment support शुरू की है। ठीक है, इसका उद्देश्य जो है भारतीय एवं विदेशी कंपनियों की मांग को समझने और उसे पूरा करने के लिए उनके कौशल एवं अनुभव के आधार पर योग्य नागरिकों का एक डेटाबेस बनाना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और तीसरा पॉइंट ये है, भारत के कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय, नागरिक उड्डयन मंत्रालय और विदेश मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है।
ठीक है। फोर्थ पॉइंट, इस पहल के तहत लौटने वाले नागरिकों को एक ऑनलाइन स्वदेश स्किल्स कार्ड भरना आवश्यक है। ध्यान से सुनना। फाइव पॉइंट, एकत्रित जानकारी को देश में नियोजन के उपयुक्त अवसरों के लिए कंपनियों के साथ साझा किया जाएगा। यह कार्ड राज्य सरकारों, उद्योग संघों एवं नियोक्ताओं सहित प्रमुख हितधारकों के साथ विचार विमर्श के जरिए लौटने वाले नागरिकों को रोजगार के उपयुक्त अवसर प्रदान करने के लिए एक रणनीतिक ढांचा प्रदान करेगा। सेवन नंबर कहता है कि स्वदेश कौशल फार्म को 30 मई 2020 को ऑनलाइन प्रसारित किया गया था और 3 जून 2020 तक इसमें लगभग 7000 पंजीकरण, 7000 रजिस्ट्रेशन किए जा चुके हैं। अब तक एकत्र किए गए आंकड़ों में जहां से नागरिक वापस लौट रहे हैं उन शीर्ष देशों में संयुक्त अरब अमीरात है, ओमान है, कतर है, कुवैत है और सऊदी अरब शामिल है। ठीक है, इन इन देशों से नागरिक वापस लौट रहे हैं। नाइन नंबर, कौशल मानचित्रण के अनुसार इन नागरिकों को मुख्य रूप से तेल एवं गैस विनिर्माण, पर्यटन, मोटर वाहन और विमानन जैसे क्षेत्रों में नियोजित किया गया था। ठीक है, तो आई होप कि आपको video अच्छी लगी होगी। तो अगली video में मिलेंगे फिर इसी तरह current affairs के को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।